हालांकि देखो, हमने मॉर्निंग से ये मेरा डिसाइड होता है, मैं मॉर्निंग में प्री प्लान कर लेता हूँ मार्केट ओपन होने से पहले ही। दो मिनट में आपकी मैगी बने या ना बने, लेकिन दो मिनट में मेरा व्यू रेडी हो जाता है कि मार्केट में कैसा क्या करेगा मार्केट और मुझे क्या करना है। ये दोनों ट्रेड लेना इंपॉर्टेंट नहीं होता है, वही ट्रेड लीजिए जिसमें प्रॉफिट हो।
देखो।
एक गुड मॉर्निंग गाइस। तो अभी देखो, अभी मेरा मार्केट ओपन नहीं हुआ है, नौ बजकर के दस मिनट हो रहे हैं, ठीक है। और निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों ऑलमोस्ट फ्लैट ओपन हो रहे हैं, थोड़ा बहुत हल्का सा गैप अप का संभावना निफ्टी में दिख रहा है। और वैसा ही अगर आप बैंक निफ्टी में देखोगे तो बैंक निफ्टी में भी अप्रॉक्स वहीं पर ओपन हो रहा है, ठीक है, मार्केट। तो अभी तो मार्केट ओपन नहीं हुआ है। तो देखो, अब लोग गलती क्या करते हैं, शुरू शुरू में ही गलती कर देते हैं, मार्केट खुलते ही धड़ाम धड़ाम पोजीशन लगाना स्टार्ट कर देते हैं। बट मैं वैसा बिल्कुल नहीं करूंगा। देखो, मैं पहले बता दे रहा हूँ, अगर मार्केट, अगर निफ्टी या बैंक निफ्टी अप साइड का मूवमेंट देता है और कहीं ना मुझे फिर ऊपर के साइड अगर कॉल सेल करने की अपॉर्चुनिटी मिलेगी तो मैं कॉल सेल करने का ट्राई करूँगा, ठीक है। वहीं अगर मार्केट खुलने के बाद नीचे की तरफ का मूवमेंट देता है निफ्टी या बैंक निफ्टी दोनों, तो कहीं ना कहीं मैं पुट सेल करने के फिराक में रहूँगा। पुट सेल करने का फिराक मतलब क्या हुआ, पुट सेल भी करूँगा, साथ साथ कॉल बाई भी करूँगा, कॉल सेल करूँगा तो पुट बाई भी करूँगा, ठीक है। तो अभी वेट करेंगे क्योंकि मार्केट आज फ्लैट ओपन हो रहा है, तो अभी जब तक मेरी प्रॉपर strategy प्रॉपर एंट्री नहीं बनेंगे तब तक मैं कोई भी ट्रेड प्लेस नहीं करूँगा। भले ही मैं ट्रेड नहीं लूँगा वो चलेगा, लेकिन मैं लूँगा ट्रेड तो पूरा प्रॉपर सेटअप बैठने के बाद ही। तो हमने अभी जस्ट पोजीशन बनाई हुई है और देख सकते हो अभी तो मेरे को तीन हज़ार सत्रह सौ कॉस्ट टू कॉस्ट के आसपास चला रहा है, मुझे कभी लॉस कभी प्रॉफिट दिखा रहा है, ठीक है। अभी मैंने आज निफ्टी में काम कर दिया है, जैसे कि हमने बोला था आपसे कि अगर निफ्टी नीचे तरफ जाता है तो हम पुट सेल करने का विचार लेकर चल रहे हैं, तो सेम वैसा ही हमने किया है। तो यहाँ पर देख सकते हो सोलह हज़ार छः सौ का जो पुट है उसको हम लोगों ने सेल किया है, कितने लॉट में, फोर्टी लॉट में, और एक दूर का जो पुट है बाई करके रखा है ताकि जो अपना मार्जिन है वो कम से कम लग सके। और साथ ही साथ जैसे हमने बताया कि पुट सेल करने का मतलब मेरा कॉल बाई करने का भी है, मतलब व्यू तो दोनों का सेम होता है, चाहे आप पुट सेल करो चाहे आप कॉल बाई करो। तो यहाँ पर हमने कॉल को बाई भी करके रखा है ट्वेंटी लॉट में, थोड़ा सा इन द मनी हमने आज कॉल को बाई किया है और एटीएम का हम लोगों ने सेल करके रखा है। तो अभी तो यही प्रॉफिट लॉस दिखा रहा है, तो जैसा होगा मैं थोड़ी देर में आपको सब कुछ इन्फॉर्म कर दूंगा।
तो जैसा कि हमने बताया था कि अगर निफ्टी नीचे तरफ का मूवमेंट देता है तो कहीं ना कहीं मैं पुट सेल करने के लिए अपॉर्चुनिटी देखूंगा तो एंट्री लूँगा, और वैसा ही निफ्टी ने किया भी। देखो मार्केट ओपन होते शार्पली एक बड़ी सी रेड कैंडल बनाई और उसके बाद कहीं ना कहीं मार्केट यहाँ से घूमना स्टार्ट कर दिया और हमने अपनी पोजीशन को ले रखा है। ऐसा नहीं है कि पोजीशन ले नहीं रखी है, जैसे कि आप देख सकते हो अभी तेरह चौदह का प्रॉफिट चल रहा है, तो हमने कहीं ना कहीं ना बॉटम में पुट सेल करके रखा है आपकी आंखों के सामने, आपके सामने मैंने पोजीशन भी ली है। तो अभी आप देख सकते हो अभी यहाँ पर लेने का लॉजिक क्या था, ये देखो ये जो टोटल एरिया है ना ये सोलह हज़ार पाँच सौ का एरिया है, ठीक है, सोलह हज़ार पाँच सौ का एरिया है। तो ये क्या काम करेगा, ये काम करेगा सपोर्ट की तरह, ठीक है। और अगर आप चार्ट वाइज भी देखोगे तो कहीं ना कहीं ये सपोर्ट एरिया भी है पूरा। और इसको देखने के बाद हम लोगों ने यहाँ पर बाइंग का इंडिकेट जैसे ही मिला और हमारी strategy भी बता रही थी कि यहाँ पर बाइंग हो सकती है, तो हमने क्या किया, हमने बाइंग कर ली है। बाइंग का मतलब, मेरा मतलब होता है पुट सेलिंग का, बाइंग का मतलब बुलिश व्यू, समझ गए आप। तो बाइंग मतलब ये मत समझ लेना कि मैं कौन सी बाइंग की बात कर रहा हूँ, पुट सेलिंग बोलो या फिर कॉल बाइंग बोलो, दोनों की बात सेम ही है। तो अभी देख सकते हो अभी रनिंग जो प्रॉफिट मेरे को चल रहा है आ, वो समथिंग आपको यहाँ पर दिख जाएगा, समथिंग नौ दस आठ हज़ार का ही प्रॉफिट लॉस चल रहा है, दस हज़ार का समथिंग का प्रॉफिट दिखा रहा है मेरे को। तो अभी वेट करते हैं और देखते हैं क्या होता है। जैसा कि आप देख सकते हो सेलिंग वाले में, सेलिंग वाले में मुझे आज सात हज़ार का प्रॉफिट दिख रहा है और बाइंग वाले में कोई भी प्रॉफिट नहीं दिख रहा है, बल्कि उल्टा लॉस ही दिख रहा है अभी। तो जैसा होगा मैं आपके साथ थोड़ी देर में इन्फॉर्म कर दूंगा। देख सकते हो जो अभी मेरे को प्रॉफिट चल रहा है वो आपके सामने चल रहा है, पाँच हज़ार का लॉस चल रहा है, ठीक है। रीज़न क्या है वो आप देख सकते हो कि इसके पहले हमने एक निफ्टी का पोजीशन बनाया था जिसमें ओवरऑल मेरे को तकरीबन उन्नीस बीस हज़ार रुपये का लॉस हो गया है। हालांकि इसमें मेरे को प्रॉफिट भी दिखाया था पंद्रह सोलह हज़ार रुपये का, उसके बाद मेरे को लॉस लेना पड़ गया है क्योंकि मार्केट मेरे अगेंस्ट जाना स्टार्ट कर दिया। तो जैसा कि आप सब लोग जानते हो कि मैं काफ़ी छोटा लॉस लेना पसंद करता हूँ, तो उसी के अकॉर्डिंग हमने काफ़ी छोटा लॉस लिया है। और देन उसके बाद मुझे एक बैंक निफ्टी में भी अपॉर्चुनिटी मिली है पुट सेलिंग करने की, तो वही सेम काम हमने इसमें भी किया है। क्या किया है, पुट बेचा है चालीस लॉट में और कॉल बाई किया है ट्वेंटी लॉट में, ठीक है। तो जैसा कि अभी आप देख सकते हैं अभी मेरे को साठ पैंसठ हज़ार का प्रॉफिट चल रहा है, ठीक है। और अभी मैं कर क्या रखा हूँ वो देखो, जैसा कि हमने मॉर्निंग में आपके साथ एक्सप्लेन किया था कि अगर मार्केट बैंक निफ्टी या निफ्टी ओपन होने के बाद नीचे की तरफ का मूवमेंट देता है तो मैं पुट सेल करना चाहूँगा। वही अकॉर्डिंग टू द व्यू हमने देख सकते हो छत्तीस हज़ार पाँच सौ का फोर्टी लॉट में बेच रखा है, जिसमें कितना प्रॉफिट चल रहा है अप्रोक्स सिक्सटी थाउजेंड का, ठीक है। और वैसे ही हमने एक इन द मनी का बाय भी करके रखा है ट्वेंटी लॉट में कॉल, जिसमें मेरे को इतना प्रॉफिट चल रहा है। तो ओवरऑल अभी सत्तर हज़ार का प्रॉफिट चल रहा है। लेकिन अगर आप देखोगे तो इसके पहले भी हमने एक निफ्टी में trade लिया था, निफ्टी में भी सेम trade लिया था। सेम trade का मतलब इसमें भी हम लोगों ने पुट को सेल किया था, ठीक है, चालीस लॉट में, इसमें इतना लॉस हो गया ग्यारह हज़ार रुपये का, और कॉल बाई किया था, ठीक है। व्यू में कोई चेंज नहीं है, बट देखो एक हमने अपने ना ट्रेडिंग में सिस्टम बना रखा है कि बड़ा लॉस लेना नहीं है। हालांकि मार्केट मेरे व्यू के हिसाब से ही जा रही है। तो जैसा कि मैंने पहले बता रखा था कि ये जो आ, देखो निफ्टी है, यहाँ पर निफ्टी आपको दिख रहा होगा, निफ्टी मार्केट ओपन होने के बाद धड़ल्ले से गिरना स्टार्ट किया है, पर हमने कहीं ना कहीं बीच में ही एंट्री ले ली थी। तो बीच में एंट्री लेने के बाद क्या हुआ कि निफ्टी थोड़ा सा और नीचे की तरफ चला गया, तो हमने एकदम छोटा सा लॉस लिया गाइस। देखो मैं गाइस किसी भी कीमत पर बड़ा लॉस लेना पसंद नहीं करता हूँ, और ट्रेडिंग का मेन मकसद यही है। और हमने जैसा कि आपको बताया था कि निफ्टी में भी अगर मार्केट निफ्टी नीचे की तरफ जाता है तो कहीं ना कहीं पुट सेल करने का ट्राई करूंगा। और देखो मार्केट फिर क्या कर रहा है, मार्केट ऊपर की तरफ जाना स्टार्ट कर चुका है निफ्टी में भी, बट इसमें हमने थोड़ा सा पहले एंट्री ले लिया था और इसमें हम लोग को लॉस हो गया था, कोई दिक्कत नहीं, लॉस हो गया तो। उसके बाद हमें बैंक निफ्टी में अपॉर्चुनिटी मिली, बैंक निफ्टी में अपॉर्चुनिटी मिली। बैंक निफ्टी में क्या किया, बैंक निफ्टी में भी मार्केट ओपन हुआ, ओपन होने के बाद नीचे की तरफ गया, नीचे की तरफ होने के बाद फिर से मुझे ऊपर की तरफ का एंट्री देना स्टार्ट किया। तो जब मार्केट ऊपर की तरफ जाना स्टार्ट कर दिया तो हमने क्या किया, हमने निफ्टी में तो ऑलरेडी लॉस ले चुका था, तो निफ्टी में लॉस लेने के बाद देखा कि बैंक निफ्टी में एक प्रॉपर एंट्री बन रही थी, तो फिर क्या किया हमने बैंक निफ्टी में भी सेम चीज़ें की हैं, जो निफ्टी में क्या था वही बैंक निफ्टी में भी किया है। बट निफ्टी में क्या हुआ, देखो निफ्टी में अगर मैं होल्ड करके बैठा रहता तो जैसा कि हम जो मैं करता नहीं हूँ, अगर मैं निफ्टी में देखो यही होल्ड करके बैठा रहता ना, देखो मुझे नहीं पता है कि मार्केट कितना नीचे जाने के बाद ऊपर तरफ जाएगा। समझो मेरा व्यू बिल्कुल सेम था, बिल्कुल सेम था कि निफ्टी में हम नीचे की तरफ जाएगा तो पुट सेल करेंगे, वैसा हमने किया भी, ठीक है। बट क्या हुआ कि मार्केट यहाँ से नीचे की तरफ का मूवमेंट दिया, उसके बावजूद उसके बाद ऊपर की तरफ जाना चाहा, तो हमने क्या किया, हमने लॉस लिया, हमने अपने लॉस वाले पोर्शन को जल्दी जल्दी काटा। हालांकि मुझे अप्रोक्स पंद्रह सोलह हज़ार का प्रॉफिट दिखा रहा था, उसके बाद मेरे को लॉस का दर्शन कराए, बट ठीक है इतना चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद हमें बैंक निफ्टी में ट्रेड मिला, परफेक्ट ट्रेड मिला, तो हमने बैंक निफ्टी में एंट्री ली, धड़ल्ले से एंट्री ली, और उसके बाद क्या हुआ, ये वाला मूवमेंट कैप्चर करने का हम लोगों ने ट्राई किया है। तो अभी तो आप देख ही सकते हो कितना प्रॉफिट लॉस चल रहा है। और अब ये समझ जाओ कि अब तो मैं लॉस कुछ लेने वाला हूँ नहीं, तो जैसा होगा थोड़ी देर में मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तो अभी आप देख सकते हो प्रॉफिट 82, 83 ऐसे ही दिखा रहा है, ठीक है। हालांकि इन दोनों में मेरा मिलाओगे अगर आप, जो अभी रनिंग ट्रेड चल रहा है तो उसमें एक लाख से ऊपर का ही प्रॉफिट दिख रहा है, बट बीस हज़ार का लॉस होने के बावजूद सब कट कटा के इतना मुझे को ओवरऑल टोटल प्रॉफिट इतना ही दिख रहा है। क्योंकि आप देख सकते हो यहाँ पर भी साठ हज़ार और पैंतीस हज़ार, पंचानवे हज़ार का प्रॉफिट तो ऐसे ही दिख रहा है, बट ठीक है कोई दिक्कत नहीं, छोटा मोटा लॉस चलते रहते हैं। आज देखो बैंक निफ्टी थोड़ा सा स्लो मूवमेंट दे रहा है, बट ज़रूरी नहीं है देखो यार कि हर रोज़ बैंक निफ्टी बढ़िया बढ़िया मूवमेंट दे देगा, जैसा कल गिरा था इधर से फिर चढ़ा उधर से, तो ये ज़रूरी नहीं है। मार्केट कितना ऊपर जाएगा कितने टाइम में जाएगा ये अपने को नहीं पता है, लेकिन हाँ अपना व्यू बस सही होना चाहिए। अगर आपका व्यू सही है और आप काफ़ी छोटे स्टॉप लॉस के साथ काम कर रहे हो तो आपको मार्केट में प्रॉफिट लेने से कोई रोक नहीं सकता है। रीजन क्या है, जैसा कि देखो हमने निफ्टी में क्या किया, हमने निफ्टी में देखो यार प्रॉफिट वाले ट्रेड को होल्ड करके चला जाता है, ना कि लॉस वाले को। लोग गलती क्या करते हैं, लोग लॉस वाले ट्रेड को होल्ड करके इसलिए चलते हैं, अरे यार अब तो मार्केट मेरे फेवर में जाएगा, अब मेरा जो सारा लॉस चल रहा है वो रिकवर हो जाएगा। तो उनका छोटा सा जो लॉस होता है, पहले सबको छोटा ही लॉस दिखता है पहले, ऐसा कोई नहीं है जिसको तुरंत ही बड़ा लॉस दिख जाए। तो छोटा लॉस दिखेगा चार पाँच हज़ार रुपये का, फिर उसको ये मान के बैठे रहेंगे कि यार थोड़ा सा मेरे फेवर में चला जाएगा तो फिर मेरा जो लॉस है वो प्रॉफिट में बदल जाएगा। वही पाँच हज़ार का लॉस दस हज़ार में बदल जाएगा, दस हज़ार का लॉस फिर आप सोचते हो दस हज़ार का लॉस कम से कम पाँच हज़ार में हो जाए, क्योंकि पहले पाँच हज़ार का लॉस दिख रहा था, दस का पंद्रह, पंद्रह का बीस, ऐसे बढ़ता बढ़ता लॉस आपका चला जाता है, बड़ा लॉस में आप लास्ट में एग्जिट करते हो। बट वैसा नहीं करना, देखो वैसा प्रॉफिट के सिनेरियो में करना है। अभी देखो मैं प्रॉफिट होल्ड करके चल रहा हूँ, या अस्सी हज़ार का प्रॉफिट चल रहा है, अभी इसके पहले सत्तर का प्रॉफिट चल रहा था, साठ हज़ार का प्रॉफिट चल रहा था, तो मैं होल्ड करके चल रहा था कि भाई साहब बढ़ जाए, देखो बढ़ गया प्रॉफिट। प्रॉफिट बढ़ेगा क्योंकि आपका व्यू सही है, ना कि हम ऐसा कोई गलती के भी लॉस वाले में नहीं करते हैं। अब ये मार्केट ना एक देख सकते हो आप, ट्रेंड लाइन बनाते हुए जा रहा है मार्केट ऊपर, तो जाने दो इसको, ट्रेंड लाइन बनाते हुए जा रहा है, इसको जाने देते हैं हम आराम से, जब तक ये ऊपर जा रहा है तब तक ठीक है। जब यहाँ से मुझे मार्केट नीचे का मूवमेंट अगर देने लगेगा, यहाँ से क्या करेगा, यहाँ से नीचे का मूवमेंट देने लगेगा, तो मैं अपने प्रॉफिट को बुक कर लूँगा। क्या हो जाएगा ज़्यादा से ज़्यादा, हो सकता है कि जो मेरे को अस्सी हज़ार प्रॉफिट चल रहा है उससे मैं साठ हज़ार बुक करना पड़े, पैंसठ हज़ार बुक करना पड़े, ठीक है सत्तर हज़ार बुक करना पड़े, वो मार्केट को कंडीशन के ऊपर ऊपर है। तो अपने को ऐसा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, हमने ऑप्शन बाइंग में कर रखी है फिर भी बिंदास बैठे हुए हैं। रीज़न क्या है, इन द मनी किया है भाई, कम लॉट में बाई किया है, ज़्यादा लॉट में सेल किया है, ठीक है, ऐसा कोई चक्कर भी नहीं है, साइडवेज भी हो जाए अपने कोई फ़र्क ही नहीं है, तो आराम से बस इंतज़ार करते हैं। तो मार्केट देखो अस्सी का प्रॉफिट दिखा रहा है और मार्केट काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर कंसोलिडेट कर रहा है। तो अब मैं जा रहा हूँ अपने प्रॉफिट को स्क्वायर ऑफ कर लेना, तो सिंपली यहाँ से कर लेते हैं हम स्क्वायर ऑफ। तो फाइनली आज हमने अपने सारे पोर्शन को स्क्वायर ऑफ कर दिया है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो। तो ओवरऑल आज हम लोगों ने 79,000 का प्रॉफिट बुक किया है, ठीक है। तो एक बार मैं आपको सब कुछ एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखो हमने मॉर्निंग में जो था वो निफ्टी में काम किया था, जैसा कि हमने पहले ही बता दिया था कि अगर मार्केट नीचे की तरफ जाता है मार्केट ओपन होने के बाद, तो कहीं ना कहीं मैं पुट सेल करने की अपॉर्चुनिटी देखूंगा। तो उसी के हिसाब से हमने पहले निफ्टी में पुट सेल किया, तो निफ्टी में पुट सेल किया, ये तो देखो हेजिंग वाली है, तो आप यहाँ पर देख सकते हो हमने काफ़ी छोटे से लॉस में यहाँ पर आपको दिख जाएगा। देखो पैंतीस हम लोगों ने निफ्टी का, मैं आपको पहले दिखा दूँ, ये तो बैंक निफ्टी का है, ये आपका निफ्टी में यहाँ पर दिख रहा है आपको, ठीक है। ये हमने सोलह हज़ार छः सौ का फोर्टी लॉट में क्या किया था, सेल किया था, जिसमें इलेवन थाउजेंड का लॉस हुआ, किसमें, सेलिंग वाली पोजीशन में, और ये हेजिंग वाली ही थी तो इसमें प्रॉफिट दिख रहा है, ठीक है, तो इसको इग्नोर करिए। और एक पोजीशन थी जो हम लोगों ने कॉल साथ ही साथ बाई भी किया था, तो यहाँ पर देख सकते हो सोलह हज़ार चार सौ का हमने कॉल ट्वेंटी लॉट में बाई किया था और जिसमें हम लोग को एट थाउजेंड का लॉस हुआ है, ठीक है।
उसके बाद हमने क्या किया, ये पहले मैं लॉस वाले को एक्सप्लेन करता हूँ। तो हमने जो मॉर्निंग में पोजीशन लगाई थी निफ्टी में, वो इधर के आसपास लगाई थी। तो पहले इसमें मेरे को अप्रॉक्स पंद्रह हज़ार के आसपास का प्रॉफिट दिखाया है। फिर क्या किया, निफ्टी ने नीचे की तरफ रुख करना शुरू कर दिया। तो पंद्रह हज़ार के प्रॉफिट से मैं बीस हज़ार के लॉस को बुक किया हूँ। जैसे कि आप सभी लोग जानते हो कि मैं हमेशा बोलता हूँ कि मैं लॉस को ज़्यादा होल्ड नहीं करता हूँ, मैं लॉस को जल्दी जल्दी एग्जिट करने का ट्राई करता हूँ। हालांकि मार्केट में उसके बाद मुझे निफ्टी में कोई परफेक्ट एंट्री देखने को नहीं मिली, तो हमने निफ्टी प्रेफर नहीं किया है। उसके बाद मुझे बैंक निफ्टी में एंट्री एक मिली है। तो बैंक निफ्टी में आज हम लोगों ने लॉस लेने के बाद ये वाली जो मूवमेंट मार्केट ने दी है ना, ये वाला मूवमेंट हमने कैच करना चाहा, ये वाला मार्केट में हम लोगों ने मूवमेंट कैच करना चाहा। हालांकि देखो, हमने मॉर्निंग से ये मेरा डिसाइड होता है, मैं मॉर्निंग में प्री प्लान कर लेता हूँ मार्केट ओपन होने से पहले ही। दो मिनट में आपकी मैगी बने या ना बने, लेकिन दो मिनट में मेरा व्यू रेडी हो जाता है कि मार्केट में कैसा क्या करेगा मार्केट और मुझे क्या करना है, ये दोनों फंडा एकदम क्लियर होता है। तो हमने पहले ही बता रखा था आप लोगों के साथ कि कहीं ना कहीं अगर मार्केट नीचे की तरफ जाता है तो मैं पुट सेल करूँगा। उसी के अनुसार निफ्टी में तो लॉस ले लिया, निफ्टी में लॉस ले लिया, बात खत्म कर दिया। बैंक निफ्टी में मुझे एक अपॉर्चुनिटी ऐसे, ऐसे देखने को मिली, तो हमने इसको कैच करना चाहा। और हालांकि मेरा आज का जो टोटल प्रॉफिट होता वो वन लाख से ऊपर का होता, बट रीज़न क्या था, रीज़न ये था कि गाइस मेरे को पहले ही बीस हज़ार का लॉस में लेकर बैठा था, ठीक है, इसके वजह से मेरे को आज कम प्रॉफिट हुआ। बट ठीक है, लास्ट में मेरा टर्मिनल ग्रीन में क्लोज हुआ, ये सबसे बड़ी अच्छी बात है। ये वाला गाइज मूवमेंट जो भी है, ये जो भी मूवमेंट मैंने कैप्चर किया है वही सेम strategy मैंने अपने वेबिनार में भी बता रखा है, तो आई होप उस स्टूडेंट को भी समझ में आ रहा होगा और उन्होंने भी इस मूवमेंट का फ़ायदा उठाया होगा। और हमने बैंक में प्रॉफिट क्यों बुक कर लिया वो देखो, यहाँ पर मार्केट जाना तो चाह रहा था, यहाँ पर जब भी जाए ऊपर की तरफ से तो वीक बन जाए, मतलब ऊपर तरफ जाए सेलिंग हो जाए, ऊपर तरफ जाए रेड घंटा बन जाए, ऊपर तरफ जाए सेलिंग हो जाए। ये वीक का मतलब क्या होता है, सेलिंग हो रही है, ठीक है। मार्केट ऊपर जाना चाह रहा है बट सेलर यहाँ पर बैठे हुए हैं इस एरिया में, इससे ऊपर मार्केट को जाने नहीं दे रहे हैं वो, ठीक है। तो जब भी मार्केट ऊपर जाने का ट्राई कर रहा था, सेलिंग हो रही, नीचे की तरफ जा रहा था, फिर ऊपर तरफ जाए रेड घंटा बना या फिर सेलिंग हो जाए। तो फाइनली मार्केट काफ़ी ज़्यादा देर तक कंसोलिडेट किया। उसके बाद हम लोगों ने अपने प्रॉफिट को इधर के एरिया में कहीं ना कहीं अपना स्क्वायर ऑफ कर लिया। और इसके साथ साथ ही अगर आप देखोगे तो कहीं ना कहीं ये पूरा रिजेक्शन एरिया भी मेरे को दिख रहा था। क्यों दिख रहा था वो भी आप समझो। अगर आप चार्ट वाइज देखोगे तो आपको ये पूरा जो टोटल एरिया है वो आपको चार्ट वाइज भी समझ में आ जाएगा कि जो पूरा एरिया आपको दिख रहा है ये टोटल रिजेक्शन एरिया ही है। तो यहाँ पर हम लोगों ने प्रॉफिट बुक किया। तो फाइनली आज बैंक निफ्टी में जो था हम लोगों ने मार्केट का मूवमेंट, इस वाले मूवमेंट को कैप्चर किया है। गाइस आज हमने जो ट्रेड लेना वो काफ़ी पेशेंस के साथ लिया है। मार्केट ओपन होते ही हमने ट्रेड नहीं लिया है, इंतजार किया है। एक में लॉस हो गया उसके बावजूद हमने परफेक्ट सेटअप, परफेक्ट एंट्री बनने का इंतजार किया। गाइस देखो, ट्रेड लेना इंपॉर्टेंट नहीं होता है, वही ट्रेड लीजिए जिसमें प्रॉफिट हो, एक बात आप समझ जाइए कि गाइस बहुत ज़्यादा trade लेने से कोई मतलब नहीं बनता है, कम ही trade लीजिए, स्ट्रॉन्ग trade लीजिए जो आपके फेवर में जाए। और trade लेने से पहले आपको आपका लॉस पता होना चाहिए, समझ जाओ। ऐसा नहीं है कि लॉस हो रहा है तो आप उसको ऐसे ही होल्ड करके बैठे पड़े हो कि लॉस रिकवर हो जाएगा। गाइज बिल्कुल नहीं, आपको नहीं पता है कि आपकी कौन से trade सही जाएगी लेकिन कौन से गलत जाएगी, लेकिन आपको माइंडसेट अपना स्ट्रॉन्ग करके चलना है कि गाइस trade कोई सा भी हो आपको अपना एसएल लेकर चलना है, आपको एसएल दिमाग में मान के चलना है और काफ़ी छोटा से लेकर चलना है। Trade वही लीजिए, एक दो trade अवॉइड करिए चलेगा, वही trade लीजिए जिसमें स्टॉप लॉस काफ़ी छोटा हो और आपके रिस्क के हिसाब से हो। यही सारी चीज़ें मैं अपने कोर्सेज में भी सिखाता हूँ, तो इस सब चीज़ों को डीप में डिटेल में समझने के लिए आप हमारे कोर्स को भी ज्वाइन कर सकते हैं। कोर्स ज्वाइन करना बिल्कुल फ्री है, आपको बस मेरे लिंक से डीमैट अकाउंट ओपन करना है और अकाउंट ओपन होने के बाद मुझे आपको व्हाट्सअप करना है। व्हाट्सअप पर आप, आप अपना नाम और registered mobile number last four digit only send कर दीजिए, फिर आपको कोर्स में इनरोल करा दिया जाएगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही साथ मुझसे कुछ लोग बोलते हैं कि मुझे सर ऑप्शन के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है, तो ऑप्शन सिंप्लीफाइड कोर्स फ्री में प्लेलिस्ट हमने चैनल पर बना रखा है, उसको वॉच कीजिए, पूरा ऑप्शन का प्रैक्टिकली आपको मैंने समझा रखा है, सब कुछ समझ में आ जाएगा एकदम बेसिक से एडवांस तक का। ऑप्शन हेजिंग कुछ लोग को अभी से कन्फ्यूजन ऑप्शन हेजिंग में, तो ये वाली ऑप्शन हेजिंग की प्लेलिस्ट देख लो भाई, पूरा कन्फ्यूजन दूर हो जाएगा। और आज का मार्जिन जो है अप्रोक्स थर्टी लाख के आसपास इस्तेमाल हुआ था मेरा, निफ्टी में तो उन्नीस लाख के आसपास इस्तेमाल हुआ था, सॉरी ट्वेंटी नाइन का लाख के आसपास इस्तेमाल हुआ था मेरा आज का पूरा trade में। तो अगर आप लोग को मार्जिन से रिलेटेड मेरे को अभी भी क्वेश्चन आप लोग करते हो तो भाई साहब हमने मार्जिन से रिलेटेड यहाँ वीडियो बना रखा है, देखो कम कैपिटल वाले ऑप्शन सेलिंग कैसे करें, बीस हज़ार रुपये में भी आप ऑप्शन सेलिंग कर सकते हो। इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखो, हेजिंग के थ्रू आपको पूरा प्रैक्टिकली नॉलेज बता दिया है मैंने कौन सी स्टडी में कितना लगेगा। तो मार्जिन से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो ये वाली पोर्शन देख लो। अभी मैं अपने प्रॉफिट को एक बार पहले रिफ्रेश करके दिखा दूँ ताकि आप लोगों के लिए ईजी रहे। तो यहाँ से सिंपली मैं रिफ्रेश कर देता हूँ। तो फाइनली यहाँ पर आप देख सकते हो सेवेंटी नाइन थाउजेंड का आज हम लोगों ने प्रॉफिट बुक किया है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।